जब अपने हम शकली से मिले राहुल गाधी तो हो गए हैरान। जाने कौन है वो। राहुल गाधी की भारत जोड़ो यात्रा इन दिनों पंजाब में है। लुध्याना के दो राहा से शुरू हुई भारत जोड़ो यात्रा समराला चौक पर रुखी। यात्रा में एक नौजवान आकरशन का केंद्र बना था। इनका नाम फैसल चौधरी है। यह दिल्ली से राहुल गाधी की भारत जोड़ो यात्रा से जुड़े हैं। फैसल की शकल राहुल गाधी से मिलती है। फैसल ने दाड़ी भी राहुल गाधी जैसी रखी है और उनका हसने का स्टाइल भी राहुल गाधी जैसा है। इस कारण लोग भी फैसल को देखकर एक बार तो चौक गए। जब राहुल गाधी फैसल से मिले तो वहाँ भी एक बार हैरा राहूल से मिलने के बाद सभी फैसल के साथ फोटो खिचवाने में लगे रहे। जब फैसल सुबह खन्ना से निकले तो सभी लोग हैरान हो गए कि राहूल गाधी अकेले कैसे चल पड़े। उनका सुरक्षा घेरा कहा है। जब लोगों को समझ आया कि फैसल राहूल के हम शकले हैं तो सभी ने फैसल को खेल लिया। सभी उनके साथ सेलफी लेने लगे। लोगों का कहना है कि असल राहूल को सिर्फ दूर से देख सकते हैं लेकिन फैसल को हम गले भी मिल सकते हैं। फैजल ने कहा कि उनकी शकलत कुछ ना कुछ राहूल गाधी जैसी है इस कारण कई लोग धोखा का जाते हैं उन्होंने राहूल गाधी के साथ दिल्ली से यात्रा शुरू की थी वहाँ आज से पहले उनसे नहीं मिले थे मिलने की इच्छा थी जो पंजाब में पूरी हुई ह राहूल भी एक बार उन्हें देख कर हैरान हो गई थे फैजल ने राहूल से कुछ मिनट बात की और कहा कि राहूल गाधी काफी अच्छे इंसान है वह लोगों का दर्द समझते हैं वह भी राहूल गाधी के नक्षे कदम पर ही चल रहे हैं बेरोजगारी किसानों और भी तो बड़े मसले हैं लेकिन इसके साथ ही आपसी भाईचारा भी एक बड़ा मसला बन चुका है जब से देश में भाजपा की सरकार आई है आपसी भाईचारा तूट रहा है इसे जोडने के लिए ही राहूल गाधी निकले हैं और उनके पीछे-पीछे ही वह चल रहे है फिलहाल आप इस खबर के बारे में क्या सोस्ता समस्ते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताईए निउस डेस्क से प्रिया